हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शाहीन। आज मैंने बनाया है बेसन का हलवा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है, उसमें डाल देंगे घी एक चम्मच के करीब। तो यहाँ पर घी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें डाल देंगे बादाम। मैंने बादाम डाला है, आप अपने हिसाब से मेवे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए दोस्तों, बादाम हो चुके हैं। तो इसे हम ज़्यादा भुनेंगे नहीं, हल्का हल्का सा भुनना है। बादाम को ज़्यादा जलाना भी नहीं है, ज़्यादा बहुत कड़क फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए बादाम मैंने निकाल ली है और गैस भी बंद कर दिया है। इसमें डाल दिए मैंने किशमिश। किशमिश को बंद बंद गैस पर ही भुनना है। फ्राई करेंगे, हल्का हल्का फ्राई करेंगे, मतलब किशमिश फूल जाए तब तक के फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए किशमिश फूल चुकी है। किशमिश को निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए किशमिश और बादाम को मैंने निकाल लिया है। यहाँ पर देखिए, और उसी पैन को हम कपड़े से पोंछ लेंगे, उसमें एक भी घी वगैरह नहीं रहना चाहिए। तो कपड़े से मैंने पोंछ दिया है पैन को। तो यहाँ पर हम डाल देंगे एक कप बेसन। फाइन बेसन लिया है, आप दरदरा भी ले सकते हैं। मैंने फाइन बेसन लिया है, इसलिए मैंने दो चम्मच सूजी डाली है, सेमोलिना डाला है। सूजी डालने से हलवा दानेदार बनता है। तो एक कप बेसन में मैंने दो चम्मच सूजी डाल दी है। तो इसे ऐसे चलाते रहना है, स्टर करते रहना है, एक भी मिनट के लिए ऐसे छोड़ना नहीं है, क्योंकि बेसन जल्दी जलता है, तो इसलिए इसे स्टर करते रहना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, बेसन का कलर धीरे धीरे चेंज होना शुरू हो चुका है। अब कैसे समझना है कि बेसन भुन चुका है, तो अभी तो कलर बदला ही नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा बदला है। तो इसकी खुशबू आती ना सोंधी सोंधी, इसी से समझना है कि बेसन भुन भुन चुका है। तो यहाँ पर देखिए कलर इसका थोड़ा सा चेंज हो चुका है, जलाना बिल्कुल भी नहीं है, सौंधापन आना चाहिए, बस खुशबू आती है सौंधी सौंधी, तो उसी से समझना है कि बेसन हमारा भुन चुका है। तो यहाँ पर हम डाल देंगे, मतलब एक कप सूजी ली है ना, तो उसी कप से आधा कप हम घी लेंगे, देसी घी है ये, तो मैंने घी डाल दिया है आधा कप। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इसका कलर है ना, हमारा बेसन भुन चुका है ना। हाँ, यहाँ पर देखिए, हाँ एकदम कलर कितना बढ़िया है। बनने के बाद में तो बहुत ही बढ़िया दिखने वाला है हलवा। तो यहाँ पर इसे चलाते रहना है और गैस के फ्लेम ना स्लो मीडियम रखना है।
यहाँ पर बैटर को लगातार चलाते रहना है। यहाँ पर इस तरह अब इसमें डाल देंगे घी वाला खुरचन। मतलब आज मैंने घी बनाया था जिससे मैं हलवा बना रही हूँ, तो उसमें से निकला है खुरचन। तो ये मावे का काम करता है। इससे पहले मैं खुरचन की रेसिपी बनाई है, मेरे चैनल पे है वो रेसिपी, तो आप जाकर देख सकते हैं वो। तो यहाँ पर देखिए इसे मिला लेंगे। ये खुरचन मावे का काम करता है, एकदम मतलब मावे का स्वाद आ जाता है इसमें, मावे का टेस्ट आ जाता है। अब इसमें डाल देंगे आधा कप चीनी। मतलब मैंने एक कप सूजी ली थी ना, उस हिसाब से उसी कप से मैंने आधा कप चीनी ली है। मतलब एक कप सूजी के लिए आधा कप घी और आधा कप चीनी, ऐसा मतलब इस हिसाब से लेना है तो आपका हलवा बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं उसी कप से मैं दो दो कप पानी डाल दूँगी जिस कप से मैंने सूजी ली थी। तो यहाँ पर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अभी लग रहा है कि ये पतला है, पर जब पकने के बाद में ना तो बहुत ही बढ़िया बनता है। इससे शक्कर भी मेल्ट हो जाती है और बेसन का जो कच्चापन है ना वो भी निकल जाता है। हमारा बेसन भी पकने में आसानी हो जाती है पानी डालने से। आप इसकी जगह पे दूध भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए हलवा गाढ़ा बन गया है, गाढ़ापन आ चुका है हलवे में। तो अब इसमें डाल देंगे फ्लेवर, मतलब इलायची पाउडर। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते जाएंगे। ये प्रोसेस शुरू से आखिर तक करते रहना है, स्टर का प्रोसेस, मिलाने का प्रोसेस। और गैस की फ्लेम है स्लो मीडियम, इस तरह से मिलाना है। जैसा जैसा पकते जाएगा वैसा वैसा इसमें गाढ़ापन आते जाएगा। इसके साइड में जो पपड़ी जमे है वो भी ले लेना है, चम्मच से निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए हलवा गाढ़ा हो चुका है, एकदम मतलब रेडी हो चुका है। अभी थोड़ा सा हम और इसे भुनेंगे। तो यहाँ पर देखिए हलवे ने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है और इसमें धीरे धीरे शाइनिंग भी आ रही है। जैसा जैसा ये पकते जाएगा वैसा वैसा इसका घी जो हमने डाला था वो सब बाहर आ जाएगा, हलवे से अलग होना शुरू हो जाएगा।
यहाँ पर इसे हम पाँच दस मिनट और भुनेंगे। अब इसमें डाल देंगे घी एक चम्मच के करीब, छोटा चम्मच, एक चम्मच के करीब डाल देंगे। इससे हलवे में बहुत अच्छी शाइनिंग आती है। और इसे मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा हलवा रेडी हो चुका है। बहुत ही बढ़िया है, कलर भी बहुत बढ़िया आया है। यहाँ पर इसमें मेवे डाल देंगे, किशमिश और बादाम। बादाम मैंने इसे कट कर दिए हैं, तो यहाँ पर डाल देंगे। कुछ मैंने बादाम मैंने साबुत भी रखे हैं। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और बहुत आसानी से बन जाती है रेसिपी। हलवा बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसे आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। यहाँ पर कर देंगे गैस बंद और हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया लग रहा है और बहुत ही दानेदार लग रहा है। तो इसमें डाल देंगे बचे हुए मेवे जो जब भी फ्राई किए थे उसमें से बच के बचा के रखे थे, तो इसमें डाल देंगे बादाम और किशमिश गार्निशिंग के लिए। बहुत ही बढ़िया रेसिपी, इसे आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।